उत्तर प्रदेश के राज्य विधि आयोग ने उत्तर प्रदेश जनसंख्या विधेयक 2021 का ड्राफ्ट तैयार कर लिया है। जल्द ही आयोग इसे अंतिम रूप देने के बाद राज्य सरकार को सौंप देगा। इस ड्राफ्ट में उत्तर प्रदेश में जनसंख्या नियंत्रण के लिए कानूनी उपायों के रास्ते सुझाए गए हैं। इस ड्राफ्ट के मुताबिक दो से अधिक बच्चे होने पर सरकारी नौकरियों में आवेदन से लेकर स्थानीय निकाय चुनाव लड़ने तक पर रोक लगाने का प्रस्ताव है। विधि आयोग ने बाकायदा इसका ड्राफ्ट सरकारी वेबसाइट पर अपलोड किया और 19 जुलाई तक जनता से राय मांगी है। ये ड्राफ्ट ऐसे समय में पेश किया गया जब 11 जुलाई को योगी सरकार नई जनसंख्या नीति जारी करने जा रही है। आयोग के मुताबिक इस ड्राफ्ट को तैयार करने के लिए कोई सरकारी आदेश नहीं है। खुद की प्रेरणा से ये ड्राफ्ट आयोग ने तैयार किया है। इस बीच कुछ महत्व जानकारियां भी प्राप्त हुई। ड्राफ्ट में क्या-क्या सरकार महत्वपूर्ण रहेगा ये हम आपको बता देते हैं। सरकारी नौकरी को तीन इंक्रीमेंट मिलेंगे, साथ ही फ्लैट आवंटन में वरीयता मिलेगी, बच्चों को निःशुल्क शिक्षा मिलेगी। एक बच्चे के बाद नसबंदी कराने वाले बीपीएल सदस्य को प्रोत्साहन राशि एक लाख रुपए दी जाएगी। इसके साथ ही ग्रेजुएशन तक शिक्षा, मेडिकल का खर्च खुद सरकार उठाएगी। नसबंदी फेल होने पर डॉक्टर पर कार्रवाई होगी। महिला को भी पचास हजार रुपए जुर्माना दिया जाएगा। इस बीच ज्यादा जानकारी के साथ हमारे साथ हमारे सहयोगी राजकुमार चौधरी जुड़ चुके हैं, उनसे बात करेंगे। राजकुमार, एक बड़ा फैसला उत्तर प्रदेश सरकार जल्द ले सकती है। फिलहाल विधि आयोग जो पिछले कई महीनों से इस ड्राफ्ट की तैयारी में था, उसने अब लगभग अंतिम रूप अपनी तरफ से दे दिया है, जनता को सौंप दिया है। अब जनता अपनी राय देगी। कैसे देखना है सबसे पहले से?
बिल्कुल सांची, निश्चित तौर पर, क्योंकि उत्तर प्रदेश सरकार का जो ये जनसंख्या नियंत्रण विधेयक 2021 जो लेके आ रहे हैं, अभी प्रस्तावित है, इसको लेकर बहुत सारी भ्रांतियाँ बहुत सारे समय से चीज़ों को चल रही थी जी, लेकिन कोरोना का जो दौर गया कहीं ना कहीं वो आधार इसका बना, क्योंकि डिमांड और सप्लाई की जो व्यवस्था बनी, क्योंकि हमारे पास कोरोना की डोज कम थी, उसकी उत्पादक क्षमता जो थी वो कम थी, लेकिन हम 130 करोड़ की आबादी को अपने अंदर समेटे हुए हैं।
हम्म। जी।
और इस बात का बहुत संज्ञान लिया उत्तर प्रदेश के राज्य विधि आयोग ने और एक प्रस्तावित ड्राफ्ट ये तैयार किया गया है।
जी।
इस ड्राफ्ट में अब लोगों से जो भी जितने भी बुद्धिजीवी हैं, जो भी लोग इसमें बेहतर कुछ निर्णय लेने की दिशा में अगर आगे कदम बढ़ सकते हैं, तो बिल्कुल खुले मंच पे ये बिल्कुल अपलोड कर दिया है कि इस पर आपत्तियां आएंगी, उन आपत्तियों का विश्लेषण करने के बाद चीज़ें आगे जाएंगी। लेकिन एक बात बहुत महत्वपूर्ण मानी जा रही है कि उत्तर प्रदेश देश के उन प्रदेशों में कहीं ना कहीं शुमार हो जाएगा कि जो इस पर आगे कदम उठाने की तरफ आगे बढ़ रहे हैं, क्योंकि भारत सरकार भी इस दिशा में प्रयास कर रही है और आने वाले दिनों में यही विधेयक जो उत्तर प्रदेश में जो कानून बनेगा यही देश में जनसंख्या नियंत्रण विधेयक और जनसंख्या नियंत्रण कानून का आधार बनने जा रहा है।
अच्छा, सबसे बड़ी बात और इस ड्राफ्ट की ये मानी जा रही है, जिसकी खासियत निकल कर सामने आ रही है, वो ये है कि अभी जो ड्राफ्ट तैयार हुआ है इसमें जनता से राय मांगी गई है और जो ये ड्राफ्ट तैयार किया गया है वो विधि आयोग की समझ से उनके द्वारा जो भी ऑब्जर्वेशन पिछले कुछ वक्त में की गई उसके दायरे में रह करके ही इस ड्राफ्ट को तैयार किया गया। यानी अभी तक सरकार की भूमिका राजकुमार इसमें सीधे सीधे नहीं पड़ रही है।
बिल्कुल साची, दे, हमारे देश का एक बहुत जो संविधान है और संविधान की लोकतंत्र की खूबसूरती इसी में कहीं ना कहीं निहित होती है कि जो लाइन में अंतिम व्यक्ति खड़ा हुआ है उसको भी अपनी राय कहीं ना कहीं देने का अधिकार बनता है। और हमारे यहाँ तो राजनीतिक जो परिपक्वता है, जितना विपक्ष है, विपक्षियों को भी इसमें कहीं ना कहीं आमंत्रित किया गया है। एक तरह से बिल्कुल मूक आमंत्रण है ये कि जो भी सरकार, जो भी पार्टी, जो भी उसके जो विधि के जानकार हैं, जो कानून के जानकार हैं, जो कानूनविद हैं, जो नेता हैं, क्योंकि कल को अगर ये जो विधेयक है, जब ये प्रस्ताव, ये, ये जब ये ड्राफ्ट तैयार हो जाएगा उसके बाद विधानसभा के पटल पर रखा जाएगा तो कहीं ना कहीं कोई कहने की गुंजाइश किसी के अंदर नहीं होगी। अभी बिल्कुल खुला हुआ छोड़ रखा है कि तमाम पार्टियों के विधायक, तमाम पार्टियों के सांसद और उसके अलावा क्योंकि अगर राजनीतिक पार्टियों का ढांचा देखा जाए तो उनके पास एक विधि प्रकोष्ठ भी होता है जिसमें कानून के जानकार होते हैं, वो भी कहीं ना कहीं अपनी राय इस पर दे सकते हैं।
अच्छा, सबसे बड़ी बात यह भी है राजकुमार कि अगर हम इस कानून का जिक्र करता है, करते हैं, इसमें जो प्रावधान है वो ये प्रावधान बताते हैं कि जिनके दो बच्चे होंगे या फिर दो बच्चे करने के बाद वो नसबंदी के प्रक्रिया के दौरान गुजरते हैं तो उनको बहुत सी सहूलियत सरकार की तरफ से होंगी, लेकिन इसके साथ साथ जिनके दो से अधिक बच्चे होते हैं उनको सरकारी योजनाओं में लाभ नहीं मिलेगा।
और बिल्कुल बिल्कुल खुला मंच है ये कि अंतिम
ये भी बहुत महत्वपूर्ण और मुख्य बिंदु है जिस पर गौर करना बहुत जरूरी है। राजकुमार।
सांची बिल्कुल सरकार का बिल्कुल स्पष्ट तौर पर विधि के जानकार जो है, जो विधि आयोग होता है कहीं भी किसी भी प्रदेश में, वो बहुत महत्वपूर्ण माना जाता है, क्योंकि कानून के हिसाब से और संविधान के हिसाब से इसमें सारी चीज़ों को निहित किया गया है। बिल्कुल अगर लेमैन की तरह से हम अपने दर्शकों को समझाना चाहें एक आम आदमी के तरीके से कि अगर दो बच्चे से ज़्यादा किसी के होंगे तो उसे सरकारी नौकरी नहीं मिलेगी, मतलब प्राथमिकता की बात छोड़ दीजिए क्योंकि बेरोजगारी बहुत है, तो वो आवेदन करने का हकदार तो होगा क्योंकि लोकतंत्र है, लेकिन कहीं ना कहीं वो सरकारी नौकरी से वंचित होगा, वो चुनाव नहीं लड़ पाएगा, क्योंकि कई नेता ऐसे हैं कि जिनके चार चार पाँच पाँच बच्चे।
हम्म। अच्छा, ये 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 समय की मांग भी आज की तारीख में राजकुमार, आज हम देखते हैं किस तरीके से बेरोजगारी की स्थिति उत्पन्न हो रही है, भुखमरी की स्थिति उत्पन्न हो चुकी है, जो भी जरूरी सरकारी लाभ होने चाहिए जो आम जनता तक या फिर उन ज़रूरतमंदों तक पहुंचना चाहिए जिनको सबसे ज़्यादा आवश्यक है, उन तक वो नहीं पहुंच पाती है। ऐसे समय में इसे समय की मांग माना जाना चाहिए। ऐसे समय में जब जनसंख्या लगातार बढ़ रही है और कहीं ना कहीं साधन संसाधन कम पड़ रहे हैं, तो ऐसे समय में किसी को तो आगे आना था और उत्तर प्रदेश ने आगे आकर अपनी मंशा जाहिर कर दी और इसको बहुत महत्वपूर्ण करार दिया है।
बिल्कुल निश्चित तौर पर अगर हम और लेमैन की तरह से जाएं, अगर और पीछे जाने का प्रयास करें, छोटा परिवार सुखी परिवार, परिवार में यदि कम बच्चे होंगे तो उनकी शायद शिक्षा दीक्षा और परवरिश बहुत बेहतर, क्योंकि महंगाई का दौर है, महंगाई के दौर में आज के समय में हालात किसी से छिपे हुए नहीं हैं। और कोरोना का जो दौर है सांची, इसने कहीं ना कहीं दुनिया को जीना सिखाया है, कम संसाधनों में किस तरीके से जिया जाता है। लेकिन यदि लोग कम होंगे और बच्चे कम होंगे तो उनकी परवरिश अच्छी होगी और क्वालिटी मेंटेन होगी। जब अच्छी शिक्षा अच्छी दीक्षा मिलेगी तो कहीं ना कहीं अपराध की तरफ लोग नहीं जाएंगे।
अच्छा, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर राजकुमार, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी भारत एक उदाहरण रखने जा रहा है। 2030 का लक्ष्य भारत ने तय किया था। जब हम क्लाइमेट चेंज का जिक्र करते हैं, जब हम प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के विभिन्न भाषणों को देखते हैं, जब वो अंतर्राष्ट्रीय पटल से देते हैं, चाहे वो यूएनओ में जाकर के उनका संबोधन हो या फिर किसी अन्य पटल पर, क्लाइमेट चेंज को लेकर भारत बहुत प्रमुखता से अपनी राय रखता रहा है। और क्लाइमेट चेंज का एक बहुत महत्वपूर्ण बिंदु जनसंख्या भी रहती है, जिसकी वजह से क्लाइमेट पर बहुत बड़ा असर पड़ता है। तो उस दिशा में भी भारत का एक बड़ा हुआ कदम इसको माना जाना चाहिए राजकुमार।
बिल्कुल, इसमें कोई दो राय नहीं कि भारत महाशक्ति बनने की ओर अग्रसर है। और जिस तरीके से कोरोना के दौर में एक दरिया दिली दिखाई और जो अपने से कमज़ोर देश थे उनको अपना पेट काट का मतलब आप ये देखिए कि उनको वैक्सीन उपलब्ध कराई, तो उसके कहीं ना कहीं एक इमोशनली टच हुए।
हम्म।
और जो दूसरी लहर थी, उस दूसरी लहर में जिस तरीके से दुनिया ने दे दुनिया ने अपने दिल को खोला देश के लिए, तो उसमें कहीं कोई दो राय नहीं हो। और जो ये जनसंख्या नियंत्रण का जो ये विधेयक बनने जा रहा है, ये कहीं ना कहीं एक विश्व के पटल पर और उन देशों को जो कहीं ना कहीं जनसंख्या में हमसे बहुत आगे हैं और क्वालिटी मेंटेन कर पाए, उनके लिए एक सबक होगा।
हम्म।
और कल को यूएनओ में निश्चित तौर पर हिंदुस्तान का एक अलग परचम लहराएगा, इसमें कोई दो राय नहीं है सांची।
अच्छा, सबसे बड़ी बात जो यहाँ पर देखने को मिल रही है कि कानून के माध्यम से किसी तरीके की जोर जबरदस्ती नहीं थोपी जा रही। ऐसा नहीं हुआ है कि अचानक से किसी कानून को बना लिया गया हो और जनता पर थोप दिया गया हो। ये सबसे काबिले तारीफ कदम माना जाना चाहिए राजकुमार। कानून को बहुत इत्मीनान से, बहुत अच्छे से समझा गया। इसमें 2011 के सेंसस को भी बाकायदा इंक्लूड किया गया, जिसके आधार पर अनुमान लगाया गया कि आज की जनसंख्या के आधार पर किस तरीके से आगे रोड मैप तैयार होना चाहिए। और उन सभी बिंदुओं को ध्यान में रखते हुए अब जनता के लिए इसको ओपन किया गया। यहाँ पर मंशा साफ जाहिर हो रही है कि कोई भी कानून ऐसे ही बना करके थोपने की मंशा उत्तर प्रदेश सरकार की नहीं है।
बिल्कुल सांची, निश्चित तौर पर, क्योंकि हर पाँच साल में एक जनसंख्या का कहीं ना कहीं एक आंकड़ा तैयार किया जाता है कि हम पाँच साल में कहाँ पहुँचे, जो चुनावों के दौर होता है।
जी।
लेकिन हर 20 साल के अंदर एक जनसंख्या का बहुत डीपली जाकर एक विश्लेषण किया जाता है और जनसंख्या की हम हम कहाँ पहुँचे, मतलब हमारी क्या डिस्टेंस है, किस स्टेट में हम किस लेवल पे है, तो एक जनसंख्या जो आयोग है कहीं ना कहीं उसका भी बहुत महत्वपूर्ण है, उस पर चिंता व्यक्त की गई। उसके बाद विधि आयोग ने एक ये ड्राफ्ट तैयार किया कि नहीं, अब आवश्यकता है, क्योंकि हम सत्तर साल हमें आज़ाद हुए हो गए हैं और हमें अब इस दिशा में बढ़ने की आवश्यकता है। अगर हमें महाशक्ति बनना है तो कहीं ना कहीं हमें अपनी क्वालिटी को मेंटेन करना होगा। अगर इस तरीके की तस्वीरें आती हैं कि सड़क पे बच्चे फटे हाल घूम रहे हैं, सड़कों पे भीख मांग रहे हैं, तो उससे कहीं ना कहीं सर नीचा होता है। और इस बात को बहुत ध्यान में रखते हुए ये सारी चीज़ें की जा रही हैं और खुले दिल से इसलिए की जा रही है क्योंकि हिंदुस्तान के अंदर एक मत से सरकार की बिल्कुल, उत्तर प्रदेश सरकार की बिल्कुल मंशा है कि ध्वनि मत से ये प्रस्ताव पारित होना चाहिए।
जी।
जब ये विधेयक आए तो इस पर बहस की कहीं कोई गुंजाइश ना रहे, लेकिन उसके बावजूद भी सारे रास्ते कहीं ना कहीं खुले रहेंगे।
अच्छा, अगर अगर अभी तक की ऑब्जर्वेशन का जिक्र करें राजकुमार, ये एक ऐसा कदम है, एक ऐसा कानून बना करके सरकार ला रही है जिसको बहुत सराहनीय माना जा रहा है। हमने ये देखा कि कोरोना काल में किस तरीके से उत्तर प्रदेश को मॉडल बना के न सिर्फ अन्य राज्यों ने स्वीकारा, लेकिन अंतर्राष्ट्रीय पटल पर भी बाकी देश इसको स्वीकार रहे थे। यानी अब उत्तर प्रदेश उस मुकाम पर पहुंच चुका है जहां पर वो एक उदाहरण सेट कर सकता है और उदाहरण सेट करने के साथ ही बाकी को बता सकता है, उनका मार्गदर्शन कर सकता है और बता सकता है कि आपको किस तरीके से योजनाएं बनानी है ताकि स्थिति आपके नियंत्रण में रहे और बहुत अच्छे से सब कुछ बैलेंस हो जाए। उत्तर प्रदेश ने बहुत अच्छी तरीके से काम किया है कुछ चीजों को लेकर, राजकुमार, ये कहना गलत नहीं है।
बिल्कुल सांची, इसमें कोई दो राय नहीं है। पिछले अगर चार साल के कार्यकाल का अगर हम जिक्र करते हैं और कहीं खंगालने का प्रयास करते हैं उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के दौर को, तो देखिए उत्तर प्रदेश का कहीं ना कहीं पश्चिमांचल एक अपराध की दुनिया का एक ऐसा वो माना जाता है जहां अंडरवर्ल्ड में कई बार उसका नाम लिया जाता है, तो कहीं ना कहीं शर्म से सर नीचा होता है। उस बात को बहुत ध्यान में रखते हुए बिल्कुल बदमाशों का सफाया किया, नंबर एक।
जी। फिलहाल तो उत्तर प्रदेश बहुत अच्छा कर रहा है। मैं वापस राजकुमार आपके पास लौटूंगी, लेकिन इन सब के बीच जब हम इतने महत्वपूर्ण बिंदु पर बात कर रहे हैं, इतने महत्वपूर्ण मुद्दे पर बात कर रहे हैं, तो राज्य सरकार की मंशा साफ जाहिर हो रही है।
नंबर दो, कोरोना का जो
इस बीच अल्पसंख्यक मंत्री मोहसिन रजा उत्तर प्रदेश के क्या कुछ कह रहे हैं वो आपको सुनवाते हैं।
देखिए, जनसंख्या नियंत्रण कानून को लेकर उत्तर प्रदेश विधि आयोग ने एक मसौदा तैयार किया है, क्योंकि ये हम जनता के हितों के लिए हमारा एक प्रयास है कि जनसंख्या नियंत्रण हो तो हम अपनी सरकार की योजनाएं, उसका लाभ जनता तक आसानी से पहुंचा सकते हैं, क्योंकि हर परिवार संपन्न हो, उनके आने वाली जनरेशन आगे बढ़े, देश की मुख्य धारा और प्रदेश की मुख्य धारा से जुड़े। इसको लेकर एक मसौदा तैयार किया गया है और वो मसौदा चूंकि जनहित के लिए हम ला रहे हैं तो जनता से इस पर सुझाव भी मांगा गया है। वो मसौदा जनता के बीच में लेकर विधि आयोग उत्तर प्रदेश का जा रहा है। फिर वो हमारे पास 19 के बाद जब सरकार के पास आएगा और अगर इस हमारी अच्छी पहल को जनता स्वीकार करेगी तो हम इस पर कानून जरूर लाएंगे, क्योंकि ये जनहित के लिए लाया जा रहा है, प्रदेश हित के लिए लाया जा रहा है, देश हित के लिए लाया जा रहा है।
चलिए राजकुमार, वापस मैं आपके पास लौटूंगी। मोहसिन रजा को सबने सुना, उन्होंने स्पष्ट तौर पर कहा कि एक अच्छा कदम सरकार उठाने की कोशिश कर रही है ताकि जरूरी सुविधाएं आम जनता तक पहुंचे। अगर अब तक का हम जिक्र करें, जिस भी परिवार में दो से अधिक बच्चे होते हैं या फिर वो जो ज़रूरतमंद हैं, ऐसा नहीं है कि अचानक से एक कानून की मांग उठ गई, अचानक से एक कानून की ज़रूरत पड़ी और उस कानून को लागू कर दिया गया। पिछले कुछ समय में देखा गया कि किस तरीके से बच्चे अशिक्षित रहे, ज़रूरी शिक्षा उन तक नहीं पहुंच पाई, हायर एजुकेशन के लिए बच्चे नहीं पहुंच पाए, क्योंकि उनके पास ना तो पैसा था ना पर्याप्त संसाधन थे। सरकार की कोशिश है कि सरकार खुद ही उन संसाधनों को आम जनता तक मुहैया करा दे।
उत्तर प्रदेश सरकार या किसी भी प्रदेश सरकार की यदि बात करें सांची, तो वो अपनी जनता को हमेशा समृद्ध और सक्षम रखना चाहती है। जो उनकी अपनी व्यवस्था होती है और जो उनके अपने फंड होते हैं, तमाम तरह की योजनाएं केंद्र सरकार अपने स्तर पर चलाती है। उसके अलावा बीपीएल कार्डों की जो योजना है उसमें फ्री जो अन्न दिया जाता है।
जी।
कहीं ना कहीं किसी को भूखा ना सोए कोई, कहीं ये एक मर्यादित एक किसी भी सरकार की एक मंशा होती है और वही शायद इन सरकारों की भी रही। लेकिन उसके बावजूद भी कहीं ना कहीं जनसंख्या, क्योंकि अगर मैं वही फिर मैं वहीं आता हूँ वापस लौट के, हम दो हमारे दो, किसी भी सुखी परिवार का एक आधार हम दो हमारे दो है। इस बात का विश्लेषण किया अस्सी के दशक में इसका बड़ा प्रचार।
ए, एक चीज तो निश्चित है राजकुमार, इस कानून के आने से या फिर इस कानून की तैयारी को लेकर के ही जो सरकार की मंशा है वो तो जाहिर हो रही है, लेकिन समाज में एक नया उदाहरण भी पेश होने वाला है, एक बैलेंस समाज में बनने वाला और समाज नए तरीके से सोच के साथ आगे बढ़ेगा, क्योंकि अब तक कहीं ना कहीं।